Hello friends, welcome to the knowledge seekers guys तो इस वीडियो में मैं बात करने वाल हूँ नागपूर के दो engineering colleges के बार में एक है केडी के college of engineering नागपूर और दूसरा है अंजुमन college of engineering and technology नागपूर तो इस वीडियो में आपको दोनों colleges की काफी सारे जो details है वो बताने वाला हूँ प्लस दोनों colleges का जो cutoff से वो कितना जाता है ये भी बताऊंगा ताकि जब आप preference form भरो तो आपको पता रहे कि कौन से college का जो cutoff है वो जादा जाता है और किसे हमें जादा preference देना चाहिए तो वीडियो पूर एंड तक देखते रहे गए इस ताकि आपको सारी important information मिल जाए और अगर आपने अब दक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आकन जोर से दबाद दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो आपको notifications के तुरू updates मिलते रहे तो जो केडी के college of engineering नागपूर है इसका जो college code है वो है 4147 यह college नागपूर में ही है main city में आपको देखने को मिल जाएगा इसका जो address है वो आप यह आपे देख सकते हो pin code भी आपे available है इस college का जो establishment date है वो है 1984 तो काफी पुराना college है प्लस इस college का जो campus tour है वो भी मैंने बनाया है detail में आपको पूरा जो campus है उस video में देखने को मिल जाएगा तो links आपको description में मिल रहे होगी campus tour का जो वीडियो है वो ज़रू से देख लेना आपको पूरा all over idea आजाएगा campus का बारे में केडी के college का ठीक है प्लस अगर बात करें nearby railway station और bus stand के तो nearby जो railway station है वो भी काफी 5-4 km है और bus stand भी आपको काफी pass मिल जाएगा जो nearby airport है वो 13 km है इस college में आपको जो boys, hostel, girls, hostel की जो facility है वो मिल जाएगी तो hostel facility है आप या अविलेबर है fee structure आपको जानना होगा hostel या फिर college का तो आपको college में contact करना पड़ेगा आपको detail जो fee structure है वो मिल जाएगा वहाँ पर अगर बात करें इस college के status के बारे में तो जो college है यह private college है प्लस non-autonomous college है private non-autonomous है और minority में नहीं आता है ठीक है तो आपको यह आपर category wise जो cut-offs है वो देखने को मिल जाएंगे अब बात करते हैं अंजुमन college के बारे में तो इस college का जो college code है वो है 4172 यह college भी नाकपूर में ही है और आप देख सकते हो जो address है वो है मंगलवारी बाजार रोड सदर नाकपूर pin code आप देख सकते हो प्लस अगर आप nearest railway station की बात करते हो तो 2 km ही दूर है nearest bus stand भी काफी पास है और जो airport है वो भी काफी पास है यहापर हमें hostel की facilities ऐसी सारी जो information हो वो तो देखने को नहीं मिल दी है DT की website पे प्लस अगर इस college की बात की जाए तो यह college भी private college है और यह college भी non-autonomous college है but minority status अगर हम देखते हैं इस college का तो यह muslim minority में आता है तो कुछ sit muslim minority के जो है वो reserved रहेगी इस college में और यहापर आपको जो cut-offs है वो open के ही देखने को मिलेंगे तो cut-off जब मैं आपको दिखाऊंगा तब आपको साही जो चीज़ है वो और भी अच्छे से clear हो जाएगी अब guys मैं आपको बताता हूँ कि दोनों colleges में आपको कितनी जो branches है वो देखने को मिलेगी और कौन से कौन से branch में आप यह आप एडमिशन ले पाओगे तो आप देख सकते हो यह केडी के का तो केडी के में है civil, computer science and engineering IT, electrical, electronics and telecommunication mechanical, AI and data science ठीक है तो जो AI and data science है यह 2021 में ही आई है मतलब इस साल से शूरू होने वाली है तो इसका जो got off है वो हमें देखने को नहीं मिलेगा और जो electronics and telecommunication है यह भी काफी new branch है 2020 में ही शुरू हुई है और फिर जो computer science and engineering है यह भी काफी new branch है 2019 में ही इस college में शुरू हुई है ठीक है और इनका जो intake है वो आप देख सकते है overall college का जो intake है वो है 570 students का cut house भी हम देखेंगे दोनों colleges के और अगर अंजुमन college की बात की जाए तो यहाँ भी हमें branches में civil, computer science and engineering AI and data science electrical engineering electronics and telecommunication mechanical engineering almost same-same branches हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है एक branch शायद यहाँ पे ज़ादा है यहाँ पे हमें देखने को 2, 3, 4, 5, 6 7 branches है केडी के में और यहाँ पे 6 branches है ठीक है तो ज़ादा difference नहीं है और अगर हम intake की बात की जाए अंजुमन की तो यहाँ पे आप देख सकते हो 390 का जो intake है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है ठीक है अब बात करते हैं दोनों colleges के cutoffs के बार में जो काफी important रहने वाले है जिससे आपको पता चलेगा कि कौन से college का जो cutoff है वो जाता जाता है ठीक है तो आपको एक difference देखने को मिलेगा एक pure difference देखने को मिलेगा cutoffs में तो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ तो आप देख सकते हो KDK का civil engineering का cutoff अनेडेड है और minority में नहीं आता है इसलिए आपको सारे जो category wise cutoff से वो देखने को मिल जाएंगे जनरल open का आप देख सकते हो civil का 34.75 जो की कम है ठीक है SC का भी कफी कम है ST का आप देख सकते हो 14.26 जनरल OBC का भी देख सकते हो काफी कम है बट यह ही अगर आप अंजुवन का देखते हो यहाप आपको और भी काफी कम देखने को मिलेगा minority college है इसलिए आपको open general open और ladies open ही देखने को मिलेगा तब भी जो cutoff है वो काफी कम है इस college का as compared to KDK next अगर हम ब्रांच देखते है KDK में यह है computer science and engineering इसका जो general open का cutoff है वो गया था 68.83 percentile SC का गया था 52.74 percentile और OBC का गया था 62.41 percentile तो अगर आपको कम percentile है तब भी आपको CS वगरे लिया है तो KDK के बार में आप सोच सकते हो यह भी college अच्छा माना जाता है फिर next अगर हम देखते है अंजुमन का computer science and engineering तो इसका general open का गया था 49.73 जो कि कम as compared to KDK और ladies open का आप देख सकते हो 59.48 percentile गया था ठीक है इस साल CS का में भी थोड़ा बढ़ जाया ऐसा हो सकते है कि competition इस बार भी काफी जादा है CS पे IT का आप देख सकते हो IT general open का गया था 61.81 percentile SC का गया था KDK में 52.45 और general OBC का आप देख सकते हो 57.13 percentile यही अगर हम KDK का देखते है तो यहाँ पे हमें next electrical branch देखने को मिलती है इसका आप जो cutoff है वो देख सकते हो बहुत ही कम गया है general open और ladies open का काफी कम देखने को मिलता है KDK में next branch अगर हम देखते हैं अभी सारी branch KDK के देख लेते हैं इसके electrical का जो cutoff है वो as compared to anjuman काफी है मतलब 29 के आसपस है जो की मतलब cutoff तो भी है बट anjuman में हमें इतना भी देखने को नहीं मिलता है फिर अगर general lobby सी की बात करे तो यहाँ पे भी वैसे ही हाल है ठीक है तो नागपूर में काफी colleges आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिनका CSIT का cutoff 50 या फिर उसके भी अब हो जाता है और बागी branches का जो cutoff है वो थोड़ा कम जाता है या फिर काफी कम जाता है ठीक है तो यह trend आपको नागपूर के मतलब अल्मोस्स सारे ही colleges में देखने को मिलेगा अगर 3-4 college छोड़ दिये जाए तो ठीक है फिर next है या पर electronics and telecommunication इसका cutoff थोड़ा हाई है जनरल open का 44.48 SC का है 6 point जोगी काफी कम है और ladies ladies open का देख सकते हो 46.78 और जनरल OBC का देख सकते हो 28.44 और फिर या पर mechanical भी है तो mechanical का भी ठीक टाक है as compared to और भी काफी colleges है जिनका इससे भी कम जाता है तो यहाँ पर जनरल open का 33.33 है SC का तो बहुत ही कम है 0 के वा आसपास और जनरल OBC का आप देख सकते हो ठीक है तो और जो AI है वो तो अभी से शुरू हुई है तो वो branch हमे उसका cutoff देखने को नहीं मिलेगा बाकी अंजुमन के जो बचे हुए branch से उनका देख लेते है यहाँ पर इंटी से का जो cutoff है वो भी काफी कम है 11 के आसपास है तो easily college मिल सकता है यह भी और फिर next branch देखे तो यहाँ पर mechanical, mechanical का भी आप देख सकते हैं इस college का काफी कम जो cutoff है देखने को मिलता है ladies open का थोड़ा high था इस बार भी हमें ऐसे देखने को मिलेगा क्योंकि CSIT पर बहुत जादा focus हो रहा है इसलिए maximum college का जो CSIT का cutoff है हो जादा जाता है और बाकी branches का cutoff है हो काफी कम जा रहा है क्योंकि maximum stone CSIT को बहुत जादा जो preference हो दे रहा है बट ऐसा बिल्कुल नहीं कि CSIT ही मिलेगा तब ही जाके आपको आगे जाके placement मिलेगा आपको कोई भी branch मिलती है अगर आप सही से बढ़ाई करते हो तो आपको placement ज़रू से मिल जाते हो डिपेंड करते हैं आपके स्किल्स पैठीक है तो यह थे दोनों college के overall cut-off अगर आप देखो के consider compare करके देखो के पूरे दोनों colleges को तो जो केडी की college का cut-off है वो as compared to अंजुमन हाई जाता है और आपको जो difference है वो देखने को मिल जाएगा CSIT में भी काफी difference है ठीक है इसका 68 ऐसा something जाता है और उसका काफी कम जाता है तो आपको समझ गया होगा कि किसे हमें जादा preference देना पड़ेगा जिसका cut-off हाई रहता है उसे हमें उपर डालना पड़ता है ठीक है हमें मतलब जब मैं preference form हम भरेंगे ना तो उसका जो वीडियो में डाल दूँगा जिससे आपको clearly पता चल जाएगा कि higher percentile वाले colleges को उपर डालना पड़ता है ताकि हमें जो probability बड़ता है वो college मिलने की फिर वैसे lower lower करते करते colleges के लिए डालना पड़ता है वीडियो में ज़रू बना दूँगा जिससे आपको सारी जो चीज़ है वो समझ में आ जाएगी ठीक है तो इस वीडियो में इतना है इस होप सो आपको सारी जो चीज़ है वो समझ में आ गई होगी अगर कोई भी डाउट होता है तो comment section में mention करना या फिर आप मुझे इंस्टाग्राप पर मैसेज कर सकते हैं जरू ट्राइ करूंगा कि आपको सारी questions के जो answer है वो कर दूँ तो इस वीडियो में इतना ही मिलते अगले वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करके बैल आकन जोर से दबा देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो आपको नोटिफिकेशन के दरू अपडेट्स मिलते रहे